स्वागत है हमारा YouTube चैनल Y express में। आज हम बात करने वाले हैं seismometer क्या है, seismograph क्या है या Richter scale क्या है। जब भी भूकंप आता है तो इन सब का नाम आप ज़रूर सुनते होंगे, खास करके Richter scale. Four point two तीव्रता का भूकंप नापा गया Richter scale पे। तो Richter scale क्या है, फिर seismometer क्या है, seismograph क्या है, इन सब के बारे में हम जानेंगे। देखिए भूकंप कैसे आता है उसका मैंने एक वीडियो हल्का सा बना दिया है, क्योंकि आप जानते हैं कि माउंट एवरेस्ट की चोटी जो है छियासी सेंटीमीटर बढ़ गया है और वो बढ़ा है कि किसके कारण, तो भूकंप आया है इसी के कारण बढ़ा है। तो भूकंप आने से ऊंचाई कैसे बढ़ गया इसके बारे में हमने वीडियो बनाया है, ये वीडियो आप देख लीजिएगा। लेकिन हम लोग आज यही बात करेंगे कि seismometer, seismograph और Richter scale, ये तीनों ही भूकंप से संबंधित है। देखिए seismometer, seismograph और Richter scale, इसको समझने के लिए हम थर्मामीटर को समझते हैं। ये क्या है, थर्मामीटर है, लेकिन इसके अंदर क्या है, पारा है। पारा में ही हलचल होता है तो ही हम लोग को पता चलता है कि क्या बुखार है या नहीं है। और लेते किस में है, फ़ारेनहाइट में या सेल्सियस में। आमतौर पर बुखार जब नापा जाता है सौ डिग्री फ़ारेनहाइट में नापा जाता है। हम लोग जानते हैं कि सौ डिग्री सेल्सियस में तो पानी खौलने लगता है, तो उतना गर्मी कैसे हो सकता है, आदमी तो मर जाएगा। तो इसलिए सौ डिग्री फ़ारेनहाइट में लिया जाता है। मतलब बुखार को अंठानवे पॉइंट छः डिग्री फ़ारेनहाइट जो है ये नॉर्मल टेम्परेचर है, और अगर उससे बढ़ता है तो बुखार होता है। तो वो नापता कौन है, नापते किस में है, फ़ारेनहाइट में नापते हैं। और वो बताता कौन है, तो वो पारा ही बताता है, क्योंकि उसके अंदर पारा होता है। जब भी डॉक्टर देखता है उसको तो पारा को ही देखता है कि कितना ऊपर गया है, यानी कितना बुखार है। तो ये समझ गए, तो तीन चीज़ इसमें है, एक तो ये थर्मामीटर है, उसमें ये पारा है, और उसके बाद इसको हम फ़ारेनहाइट में लेते हैं। मान लीजिए फ़ारेनहाइट में लेते हैं, सेल्सियस में भी नापा जाता है, ऐसा नहीं सेल्सियस में नहीं नापा जाता है। तो उसी तरह जो seismometer है, seismograph है और Richter scale है, तीनों सेम कंडीशन ही लागू होता है। जैसे seismometer क्या है, तो बस एक इंस्ट्रूमेंट है, जैसे थर्मामीटर है, वो थर्मामीटर की तरह एक seismometer है। seismograph क्या है, तो जिस तरह पारा अगर बुखार आता है तो आगे बढ़ जाता है, उसी तरह ग्राफ क्या है कि ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता है। ठीक है, तो seismometer और seismograph समझ गए। और Richter scale क्या है कि जैसे देखिए फ़ारेनहाइट में हम लोग नापते हैं तो हमेशा सुनते होंगे कि भूकंप जो है 4.2 तीव्रता नापा गया Richter scale पर। तो रिएक्टर उसका उसका यूनिट आप मान सकते हैं, Richter scale भूकंप का यूनिट है। तो समझ गए, तो जो थर्मामीटर में होता है वही seismometer में होता है। थर्मामीटर के अंदर क्या होता है, पारा होता है, और पारा नापते नापते किस में है, अगर बुखार है तो फ़ारेनहाइट में। तो उसी तरह seismometer एक इंस्ट्रूमेंट है, seismograph में उसमें हलचल होता है और नापते हैं Richter scale में। तो अब समझ गए होंगे कि seismometer, seismograph और Richter scale क्या है। उम्मीद करते हैं ये वीडियो पसंद आया होगा।